नमस्कार, मैं अर्चना शुक्ला पुनः स्वागत और अभिनंदन करती हूँ सृजन नवाचार में। आज मैं आपके समक्ष पुनः एक नई शिक्षण योजना को लेकर उपस्थित हुई हूँ, जो संस्कृत पीयूषम कक्षा 5 प्रकरण एकः कुत्र गता जो अंतिम पाठ है इसको लेकर उपस्थित हुई हूँ, जिसको मैंने 3 भागों में बनाया है। इसके बाद 3 और 4 की शिक्षण योजना में आपके समक्ष बहुत जल्द लेकर उपस्थित होंगी। तो चलिए देखिए इसका निर्माण मैंने कैसे किया। वही शिक्षण योजना, दिनांक, कक्षा, विषय, अवधि और चक्र, लर्निंग आउटकम। बच्चे 1 से 10 तक की संख्याएं संस्कृत में लिख बोल लेते हैं। बच्चे गद्य पाठ की कहानी अपने शब्दों में सुना लेते हैं। इस कहानी में एक संदेश वर्णित है। हम सबकी गणना करते हैं, स्वयं क्या करते हैं भूल जाते हैं। बच्चे निहित संदेशों को समझते हैं। प्रकरण एकः कुत्र गता। सीखने सिखाने की सामग्री, पुस्तक दीक्षा पर उपलब्ध शैक्षणिक सामग्री, कहानी को दर्शाता चार्ट एवं चित्र। सीखने सिखाने की प्रक्रियाएं, गतिविधि, चरण, प्रथम चरण, सामान्य परिचर्चा, अवधि, आकलन विधि। शिक्षक बच्चों हम सबकी कमियां गिनते रहते हैं पर स्वयं की भूल जाते हैं। बच्चों आपने नदी देखी है? बच्चों आपको संस्कृत में कहाँ तक गिनती आती है? बच्चों आज हम लोग प्रकरण एकः कुत्र गता का पठन पाठन, उसमें निहित संदेश को जानेंगे। शिक्षक द्वारा काठिन्य निवारण करते हुए शब्दार्थों को बताते हुए अनुवाद बताया जाएगा। फिर देखिए यहाँ तक शब्दार्थ आप देखिए, फिर आद्य और अंत जितना आपको अनुवाद बताना है। अर्थ, एक बार 10 लड़के स्नान करने के लिए नदी के किनारे गए। वे स्नान करके नदी से बाहर आ गए। वहां उनका नायक कहा, हम सभी हैं अथवा नहीं। आगे देखिए चरण, शिक्षण के मध्य, अवधि, आकलन विधि। शिक्षक बच्चों की समझ को परखने के लिए प्रश्नों को माध्यम बनाएगा, साथ साथ काठिन्य निवारण भी किया जाएगा। नदी में नहाने कितने बालक गए थे? उसके नायक ने क्या पूछा? सभी हैं या नहीं? नदी में वह क्या करने गए थे? तत्पश्चात द्वितीय अनुच्छेद का वाचन किया जाएगा, बच्चों से कराया जाएगा। श्यामपट्ट पर शब्दार्थों को लिखते हुए अनुवाद बताया जाएगा। फिर देखिए पूरा शब्दार्थ यहाँ तक, फिर आद्य और अंत जहां तक आपको करना है अनुवाद। यह कहकर वह 1 2 3 4 5 6 7 8 9 इस क्रम से सबको गिने। वह बोला, यहाँ तो 9 लड़के ही हैं, एक लड़का नहीं है। शिक्षण के पश्चात ये आपका प्रथम भाग था। शिक्षक अब तक जितना अनुच्छेद पढ़ाया है एक एक बच्चे से पुनः पढ़ने को कहे बोलेगा। जहां बच्चों को कठिनता का अनुभव होगा शिक्षक पुनः निवारण करेगा। तत्पश्चात अनुच्छेद से संबंधित प्रश्न भी पूछा जाएगा। सबसे पहले बच्चे को किसने गिना? नायक ने क्या बोला?
गतिविधि, शिक्षक प्रत्येक बच्चे को श्यामपट्ट पर एक एक करके संस्कृत में 10 तक गिनती को लिखने को कहेगा। शिक्षक की भूमिका सहयोगात्मक रहेगी। गृह कार्य, बच्चे अब तक की पढ़ी कहानी को हिंदी में लिखकर लाएंगे। आगामी कार्य योजना, बच्चों को संस्कृत में रुचि पैदा हो इसको ध्यान में रखते हुए बचे हुए अनुच्छेद का सरलतम आगामी कार्य योजना का निर्माण किया जाएगा। फिर यहाँ से देखिए द्वितीय दिवस, वही सेम चीज, सारे कॉलम्स, फिर यही सब पूर्ववत। आगे देखिए सीखने सिखाने की प्रक्रियाएं, गतिविधि, चरण, अवधि, आकलन। शिक्षक, आपने एकः कुत्र गता का कुछ अंश सुना और पढ़ा, आपको कितना समझ में आया? कुछ प्रश्नों का उत्तर दीजिए। नदी में कितने बालक स्नान करने गए थे? कौन स्नान करके नदी से बाहर आए? गिनती में कितने बालक निकले? तत्पश्चात आगे के अनुच्छेद का शिक्षक द्वारा बच्चों का काठिन्य निवारण करते हुए श्यामपट्ट पर शब्दार्थों को बताते हुए अनुवाद बताया जाएगा। फिर देखिए यहाँ तक का शब्दार्थ, फिर वही आद्यंत अनुवाद। क्रमशः नदी सभी ने लड़कों की गिनती किया, उन सब की गिनती में 9 लड़के ही थे। यह मानकर वे सभी दुखी हो गए। तभी वहां कोई राहगीर आ गया। वह उन लड़कों से पूछा, तुम्हारे दुख का क्या कारण है? फिर शिक्षण का मध्य भाग, अवधि, आकलन विधि। शिक्षक बच्चों के ज्ञान को और स्पष्ट करने के लिए अब तक के पढ़ाई अनुच्छेद को पुनः चर्चा करेगा। काठिन्य निवारण करते हुए पूर्व अनुच्छेद से प्रश्न भी पूछा जाएगा। किसने किसने बालकों की गिनती की? राहगीर ने क्या पूछा? राहगीर ने क्या पूछा? शिक्षण के पश्चात शिक्षक बच्चों को एक एक पंक्ति को पुनः स्पष्ट करेगा। गतिविधि, शिक्षक बच्चों से अब तक की कहानी को हिंदी में सुनाने को कहेगा। गृह कार्य, बच्चे अपनी उत्तर पुस्तिका में 20 तक गिनती संस्कृत में लिखकर लाएंगे। आगामी कार्य योजना, बचे हुए अनुच्छेद की सरलतम विधि द्वारा कार्य योजना का निर्माण किया जाएगा। फिर देखिए यहाँ तृतीय दिवस आपका शुरू हो जाता है। फिर वही सारे कॉलम जैसे खींचे गए थे और सब पूर्ववत रहेंगे। सीखने सिखाने की प्रक्रियाएं, गतिविधि, चरण, अवधि, आकलन। प्रथम चरण, शिक्षक अब तक के पढ़ाए गए अनुच्छेद को बच्चों से पुनः चर्चा करते हुए प्रश्नों के माध्यम से पूर्व ज्ञान को जानने का प्रयास करेगा। तत्पश्चात बचे हुए अनुच्छेद का वाचन करेगा। बच्चे अनुकरण वाचन करेंगे। श्यामपट्ट पर शब्दार्थों को लिखते हुए अनुवाद बताया जाएगा। फिर देखिए बच्चों, इस कहानी का क्या शीर्षक है? एक कहाँ गया, वह सब किसको नहीं गिन रहे थे? अपने आप को। फिर देखिए शब्दार्थ, यहाँ पर पूरा शब्दार्थ दिया गया। देखिए वही आद्यंत जहां तक आपको अनुवाद करना है। लड़का कहा, हम 10 लड़के स्नान के लिए आए थे, इस समय 9 लड़के ही हैं, एक कहाँ गया? राहगीर ने उन लड़कों को गिना। उसके बाद वह नायक से कहा, तुम स्वयं की गिनती नहीं किए हो, तुम 10 बालक हो। यह जानकर सभी प्रसन्न हो गए। चरण, शिक्षण का मध्य भाग, अवधि और आकलन विधि। शिक्षक बच्चों से कुछ प्रश्न अनुच्छेद से पूछेगा। सारे लड़कों को किसने गिना?
शिक्षण के पश्चात शिक्षक बच्चों से पुनः कहानी में हमें क्या सीख मिलती है इसकी चर्चा करते हुए जीवन में उसे कैसे अपना सकते हैं बच्चों को बताएगा। अगर हम अपनी कमियों को दूर कर लें तो स्वस्थ समाज का निर्माण होगा। स्वस्थ समाज में ही स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण संभव है। गतिविधि, बच्चों को एक गोले में बैठाकर एक एक बच्चे को बारी बारी से गिनने को कहेंगे। जब बच्चा स्वयं की गिनती भूल जाएगा तब शिक्षक उसे बताएगा। दसमः तोमसी। गृह कार्य, संख्या पदानि उचित अंके सह योज्यत, ये आपको मिलान करना है। आगामी कार्य योजना, संस्कृत भाषा अपने में पूर्ण भाषा है, इसकी महत्ता को दर्शाते हुए आगामी कार्य योजना का निर्माण किया जाएगा। धन्यवाद।